Hello friends, welcome to home food recipes. आज हम बनाएँगे नवरत्न सब्ज़ी, जिसमें हम नौ तरह की सब्जियों का यूज़ करने वाले हैं। उससे ये सब्ज़ी टेस्टी तो लगेगी ही, साथ में हेल्दी भी रहेगी। अगर आपने इससे पहले ये सब्ज़ी कभी नहीं बनाई है तो एक बार आप इस सब्ज़ी को ज़रूर बनाइएगा। आप उंगलियाँ चाटते रह जाएँगे, उतनी टेस्टी ये सब्ज़ी लगती है। आप इसे पूरी रोटी या पराठे किसी के भी साथ खा सकते हैं। खास करके पूरी के साथ तो ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए नवरत्न सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले गैस पे एक कुकर गरम करने रखेंगे, उसमें हम आधा कप रतालू ऐड करेंगे, ग्राम में ये साठ ग्राम है और वन थर्ड कप यानी कि पचास ग्राम जितना हम सूरन ऐड करेंगे। रतालू और सूरन दोनों को मैंने छील कर धोकर मीडियम टुकड़ों में काट लिया था। अब इसके अंदर हम एक कप यानी कि सौ ग्राम जितना फूलगोभी ऐड करेंगे। सारी सब्जियाँ यहाँ पे मैंने पहले से ही अच्छे से धो कर ली है क्योंकि बाद में हम इसका पानी भी यूज़ करेंगे। अब इसमें हम थ्री फोर्थ कप यानी कि पौना कप लौकी ऐड करेंगे। ग्राम में ये अस्सी ग्राम जितनी लौकी है। लौकी को मैंने छील कर धोकर मीडियम टुकड़ों में काट लिया था। एक मीडियम साइज़ का इसमें बैंगन ऐड करेंगे जो कि कप में एक कप है और ग्राम में पचहत्तर ग्राम है। अब इसमें हम वन थर्ड कप यानी कि पचास ग्राम जितना आलू ऐड करेंगे। एक छोटी साइज़ का मैंने आलू लिया था। एक छोटा शिमला मिर्च जो कि वन फोर्थ कप है, ग्राम में पैंतीस ग्राम है और हरे मटर लिए हैं वन थर्ड कप जितने जो कि ग्राम में चालीस ग्राम है। यहाँ पे मैंने कच्चे मटर लिए हैं, आप चाहे तो फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं। अब इसमें हम आधा कप पत्ता गोभी ऐड कर देंगे, ग्राम में ये पचपन ग्राम है। अब इसमें हम एक कप यानी कि 250 ml जितना पानी ऐड करेंगे और सिर्फ हमें दो सीटी मीडियम फ्लेम पे लगाकर गैस बंद कर देना है। बहुत ज़्यादा सब्जियों को हमें नहीं उबालना है और बाद में इसी पानी का हम यूज़ भी करेंगे तो सब्जियाँ पहले से ही धो कर लेंगे। तो इस तरह सब्जियों को अच्छे से दबा देंगे और फिर हम कुकर का ढक्कन बंद करके दो सीटी लगा देंगे। दो सीटी मीडियम फ्लेम पे लगाने के बाद गैस बंद करके पाँच मिनट सब्जियों को मैंने ऐसे ही स्टीम में रहने दिया था। उसके बाद सीटी ऊँची करके मैंने सारी हवा निकाल दी थी। अब मैंने कुकर को खोला है और सब्जियों को हम चेक कर लेंगे। आप देख सकते हैं सारी सब्जियाँ अच्छे से कुक हो गई है। बाद में हम इसे ग्रेवी में भी थोड़ा पकाएँगे तो बहुत ज़्यादा मैश हो जाए उतना हमें सब्जियों को पकाना नहीं है। सूरन, रतालू, मटर सब अच्छे से कुक हो गया है। अब गैस पे एक पैन गरम करने रखेंगे, उसमें हम आधा कप यानी कि सौ एम एल जितना तेल डालेंगे और इसे गर्म होने देंगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें हम एक सूखी लाल मिर्च, दो छोटे तेजपत्ते, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा और दो लौंग डाल देंगे। साथ ही में इसमें हम आधा चम्मच जीरा और वन फोर्थ टीस्पून हींग डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को हम 30 सेकंड तक भून लेंगे। 30 सेकंड भुनने के बाद इसके अंदर हम एक बड़ा चम्मच यानी कि एक टेबलस्पून अदरक लहसुन की पेस्ट ऐड कर देंगे और धीमी आंच पे इस पेस्ट को हमें आधे मिनट तक यानी कि 30 सेकंड तक भून लेना है ताकि इसमें जो भी कच्चापन है वो निकल जाए।
आधे मिनट पेस्ट को भुनने के बाद इसमें हम एक बड़ी साइज़ के टमाटर की प्यूरी डाल देंगे। ग्राम में ये 100 ग्राम जितने टमाटर की प्यूरी है। नौ सब्जियों के अलावा मैंने ग्रेवी के लिए टमाटर की प्यूरी एक्स्ट्रा ली है। प्यूरी डालने के तुरंत बाद इसमें हम दो चम्मच नमक डाल देंगे। यहाँ पे मैंने सब्जियों के हिस्सों का भी नमक डाल दिया है। टमाटर डालने से, डालने के तुरंत बाद नमक डालने से टमाटर जल्दी कुक हो जाते हैं। तो अब हम इसे ढक के चार से पाँच मिनट तक धीमी आंच पे कुक होने देंगे। पाँच मिनट बाद हम ढक्कन खोल के एक बार इसे मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि प्यूरी में से सारा तेल अलग हो गया है। अब इसमें हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया जीरा पाउडर, एक चम्मच तीखी लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, जिससे कलर अच्छा आएगा। एक चम्मच इसमें हमें गरम मसाला या फिर किचन किंग मसाला डालना है और एक चम्मच इसमें हम चीनी डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करके एक मिनट तक मसालों को कुक होने देंगे। एक मिनट मसाले भुनने के बाद हम मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हमें 50 ग्राम मूंगफली का पाउडर ऐड करना है। 50 ग्राम जितनी कच्ची मूंगफली को धीमी आंच पे भूनकर उसे ठंडा करके छिलके निकाल कर मैंने इसे मिक्सर में हल्का दरदरा पीस लिया था। दो बड़े चम्मच यानी कि दो टेबलस्पून सूखे कोपरे का बूरा डाला है और इसे अच्छे से मिक्स करके धीमी आंच पे दो मिनट ढक के भून लेंगे। अभी मूंगफली के पाउडर और कोपरे के बूरे ने सारा तेल एब्जॉर्ब कर लिया है, लेकिन भुन जाने के बाद बाद में इसमें से तेल अलग हो जाएगा। तो इसे हम ढक के पकने देंगे। दो मिनट बाद आप देख सकते हैं मसालों में से सारा तेल अलग हो गया है। एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो सब्जियाँ हमने बॉईल करके रखी थी वो अब हम पानी के साथ ही इसमें ऐड कर देंगे। इस सब्ज़ी में सारी सब्ज़ियाँ आपको तेल में डीप फ्राई करके ऐड करनी हो तो आप इस सब्ज़ी को बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। लेकिन अगर आपको इस सब्ज़ी को थोड़ा हेल्दी रखना हो, तेल कम खाते हो तो आप इस तरह बॉईल करके ही ऐड करें, उसे डीप फ्राई करके ऐड ना करें। अच्छे से सब्जियों को मिक्स कर लेने के बाद हम इसे पकने देंगे। इससे पहले भी मैंने साउथ गुजरात की फ़ेमस पंचरत्न की सब्ज़ी कैसे बनानी है वो चैनल पे बताया हुआ है। अगर आपको वो रेसिपी देखनी हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी मैं लिंक दे दूँगी। तीन से चार मिनट मैंने ढक के सब्ज़ी को पकने दिया था और अब आप देख सकते हैं कि ग्रेवी में से सारा तेल अलग हो गया है और सारा पानी मोस्टली सूख कर ग्रेवी गाढ़ी भी हो गई है। एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लास्ट में इसमें हम थोड़े से बारीक कटे हुए हरे धनिया डाल देंगे। इस सब्ज़ी को बनाते वक्त बस आपको इतना ही ध्यान रखना है कि सब्जियाँ जब आप बॉईल करें तो उसे ओवर कुक ना करें। अगर आपने सब्जियाँ ओवर कुक कर दी तो उसका टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। अब इस नवरत्न सब्ज़ी को हम सर्व कर लेंगे। आप इसे mix veg sabji भी कह सकते हैं। और अगर आपको आज की मेरी नवरत्न सब्ज़ी की रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। मेरा यही वीडियो आपको गुजराती में देखना हो तो उसकी भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है।